Hello friends, welcome to my YouTube channel Samrat education. दोस्तों, आज के इस वीडियो में आप लोगों को introductory to soil and water conservation engineering का कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक कराने वाला हूं। तो यदि आप लोगों को इसका पीडीएफ चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक और व्हाट्सएप नंबर दिया गया है, मैसेज करके आप लोग इसका पीडीएफ भी ले सकते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले है मृदा क्षरण। मृदा क्षरण क्या होता है? Soilerosion जिसे कहते हैं। तो भूमि की जो ऊपरी सतह होती है, जो कृषि योग्य भूमि होती है, लगभग पंद्रह से बीस सेंटीमीटर, उसी को सॉइल कहते हैं। तो कुछ प्राकृतिक शक्तियाँ जैसे हवा हो गया और बारिश हो गया, तो इसमें क्या होता है, बहकर या उड़कर दूसरे स्थान पर चले जाते हैं, तो इसी प्रक्रिया को soilerosion कहा जाता है। तो चलिए देखते हैं। भूमि की ऊपरी सतह पर कृषि योग्य भूमि की पंद्रह से बीस सेंटीमीटर परत को सॉइल कहते हैं। प्रतिवर्ष कुछ प्राकृतिक शक्तियों, मुख्य रूप से जल तथा वायु द्वारा मृदा की ऊपरी सतह बहकर एक स्थान से दूसरे स्थान पर चली जाती है, तो इसी प्रक्रिया को soilerosion कहते हैं। इस तरह कह सकते हैं कि वायु या जल द्वारा मृदा कणों का एक स्थान से दूसरे स्थान तक कटकर या बहकर दूसरे स्थान में जमा हो जाना मृदा क्षरण कहलाता है, soilerosion कहलाता है। तो soilerosion आप लोग समझ गए होंगे कि वायु या जल के द्वारा मृदा कणों का एक स्थान से दूसरे स्थान तक कटकर या बहकर दूसरे स्थान में जमा हो जाना मृदा क्षरण या soilerosion कहलाता है। इसके बाद देखेंगे बेंच टेरेस। तो यह जो खेती होती है पहाड़ी क्षेत्र में ढलानों में की जाती है। जहाँ की मिट्टी दोस्तों ढलान होती है वहाँ की मिट्टी को काट कर उसके जो जगह होते हैं दोस्तों उसे नीचे गिरा दिया जाता है। उसके बाद वहाँ पे सीढ़ीनुमा या चबूतरे का निर्माण हो जाता है जिसमें खेती की जाती है। सीढ़ी के आखिरी छोर पर पत्थर या झाड़ियों की एक पट्टी बना देते हैं जिससे मृदा क्षरण नहीं होती है। तो बेंच टेरेस क्या होता है? बेंच टेरेस वह प्रक्रिया होती है जिसमें ढलान की मिट्टी को काट कर काटे गए जगह को नीचे गिराकर वहाँ पे सीढ़ी नुमा या चबूतरे नुमा का निर्माण किया जाता है जिसमें खेती की जाती है। और मृदा क्षरण से बचने के लिए इसके आखिरी छोर पर पत्थर या झाड़ियों की एक पट्टी बना देते हैं। तो यही था दोस्तों बेंच टेरेस। आगे चलते हैं, अब देखेंगे टाइप ऑफ soilerosion. तो इसमें सबसे पहला है छाप इरोजन या स्प्लैश इरोजन जिसे कहते हैं। तो क्या होता है इसको देखेंगे। तेज बारिश के दौरान जिस ऊर्जा के साथ बारिश भूभाग पर गिरती है उसके कारण भूभाग से मिट्टी के टुकड़े अलग हो जाते हैं। एक तलछट नीचे ढलान की तरफ खिसकने लगता है।
अगर धरती का रख रखाव ठीक से किया गया है, जैसे कि कम जुताई की गई हो या ठीक प्रकार से पौधे या फसल लगाए गए हैं तो कम नुकसान होता है। अगर खेतों में सही से खाद दिए गए हैं तब भी इसका कम प्रभाव रहता है। तो दोस्तों यह था स्प्लैश अपरदन, जिसे कहते हैं छाप अपरदन। इसमें क्या होता है, जब बारिश का पानी होता है ऊपर से गिरता है बहुत स्पीड में, तो उस स्पीड में जब पृथ्वी पे गिरता है तो जो मिट्टी होती है उसके ऊपर गिरता है तो इसके टुकड़े अलग अलग होते हैं। तो दोस्तों इससे क्या होता है, इससे इरोजन होता है, इससे दोस्तों क्षरण होता है मिट्टी का। तो ये पहला टाइप था। दूसरा टाइप देखते हैं, दूसरा सीट इरोजन। दूसरा दोस्तों सीट इरोजन। तो इस प्रकार का अपरदन बाकी प्रकारों के अनुसार जल्दी पहचान में नहीं आता है, लेकिन इससे काफ़ी हानि होती है। इसके कारण ज़मीन पर किसी भी प्रकार का कोई निशान नहीं मिलता है। मिट्टी की जो ऊपरी परत होती है, जो सबसे कम उपजाऊ मानी जाती है, इस प्रकार के प्रक्रिया के दौरान क्या होता है दोस्तों, वही बह जाती है। तो इसलिए पता नहीं चलता, लेकिन इससे नुकसान काफ़ी ज़्यादा होता है। तो सीट अपरदन यह था। अब इसके बाद आगे चलते हैं। ये सभी एग्जाम पूछ सकता है, स्लैश अपरदन, रील अपरदन, गली अपरदन। तो इस प्रकार के अपरदन दोस्तों, ये हम लोग तीसरा पॉइंट देख रहे हैं, रील इरोजन। तो इस प्रकार का जो अपरदन होता है, इसमें बहुत सारे छोटे छोटे नाले बन जाते हैं। सीट अपरदन होने के बाद जब पानी अधिक मात्रा में बहने लगता है तो इस प्रकार के होने का कारण बनता है। अगर यह खेती वाले भाग में हो तो काफ़ी मात्रा में उपजाऊ मिट्टी का कटाव होता है। दोस्तों यह हो गया क्या, रील इरोजन। इसमें क्या होता है, इस अपरदन में बहुत सारे छोटे छोटे नाले बन जाते हैं और जो गली इरोजन होता है इसमें बड़े बड़े नाले बनते हैं। तो यही थोड़ा सा इसमें अंतर भी है। तो गली इरोजन देखते हैं, इसके कारण ज़मीन पर छोटे छोटे नाले बन जाते हैं। कभी कभी ऐसे बने हुए नाले कई फीट गहरे होते हैं। इस प्रकार के अपरदन के कारण ज़मीन के ऊपरी सतह की मिट्टी यानी ऊपरी परत तो जाती ही है, साथ में नीचे भाग की मिट्टी भी बह जाती है। इसमें दोस्तों बहुत बड़ा बड़ा गड्ढा हो जाता है। इसमें एक यू शेप का बनता है और एक शायद वी शेप का बनता है। तो यह था दोस्तों टाइप soilerosion का। आगे चलते हैं, स्ट्रिप क्रॉपिंग देखेंगे, पट्टीदार खेती जिसे कहते हैं। तो स्ट्रिप क्रॉपिंग एक पुरस्कृत कृषि पद्धति है जो केवल बढ़ती पैदावार के अलावा अतिरिक्त लाभ प्रदान करती है। यह मृदा अपरदन को कम करने के लिए विशेष रूप से ढालू भूमि पर पट्टी फसल का उपयोग करने के लिए कुशल साबित होता है। सही ढंग से चुनी गई पड़ोसी प्रजातियां एक दूसरे पर सकारात्मक प्रभाव डालती हैं, जिससे क्षेत्र की उत्पादकता बढ़ती है। हालांकि स्ट्रिप क्रॉपिंग लाभों में कुछ प्रयास भी शामिल है जिन्हें स्मार्ट खेती के साथ लागू करना आसान है। इसे दोस्तों एक और माध्यम समझिएगा कि जब भूमि की प्रभावी ढाल की तिरछी दिशा में सघन उगने वाली फसलों और कतार वाली फसलों को एक के बाद एक करके एकांतर क्रम में पट्टियों में उगाते हैं तो इस खेती को पट्टीदार खेती कहते हैं।
तो यह था दोस्तों पट्टीदार खेती। आगे चलते हैं। पट्टीदार खेती का उद्देश्य क्या है? तो मूल रूप से स्ट्रिप क्रॉपिंग कृषि का उपयोग या तो मिट्टी के स्वास्थ्य में सुधार या प्राथमिक प्रजातियों के विकास का समर्थन करने के लिए किया जाता है। द्वितीयक प्रजातियां शायद ही कभी उपज उत्पादकता के लिए अतिरिक्त आय लाती हैं, लेकिन सबसे सस्ती संरक्षण जुताई तकनीक है। विशेष रूप से पट्टी पट्टीदार जो खेती होती है वह हवा और पानी के कटाव से निपटता है, मतलब रोकता है। अगला पॉइंट दोस्तों, पानी की घुसपैठ में सुधार करता है। अगला पॉइंट है मिट्टी की नमी बरकरार रखता है। अगला पॉइंट हवा और वायु जनित कणों द्वारा भौतिक उपज क्षति को कम करता है। अगला पॉइंट है अवसादन कम हो जाता है। अगला पॉइंट है पानी की गुणवत्ता में सुधार होता है। अगला पॉइंट मिट्टी की उर्वरता बढ़ाता है। और अगला पॉइंट है नाइट्रोजन स्थिरीकरण में भी भाग लेता है। और अगला पॉइंट परागकणों को आकर्षित करता है। अगला पॉइंट है कीटों को नियंत्रित करता है। तो दोस्तों ये सब उद्देश्य होते किसका, स्ट्रिप क्रॉपिंग का। तो उम्मीद करते हैं आप लोगों को सब समझ में आ रहा होगा जितना ही मैं बता रहा हूँ। आगे चलते हैं। जल चक्र क्या है? तो जल चक्र को इंग्लिश में हाइड्रोलॉजी साइकिल कहा जाता है या वाटर साइकिल भी कहा जाता है। जब धरती तथा समुद्र का पानी वह स्वीकृत होकर बादल का निर्माण करके वर्षा के रूप में पुनः समुद्र तथा धरती में गिरती है तो यह जल चक्र कहलाता है। जल चक्र क्या होता है? जब धरती तथा समुद्र का पानी स्वकृत होकर बादल का निर्माण करता है, उसके बाद फिर से वह समुद्र और धरती में गिरता है, तो इसी प्रक्रिया को जल चक्र कहते हैं। आगे देखते हैं इसी के बारे में। यह बहुत ही आसान तथा सरल प्रक्रिया है, परंतु पृथ्वी के वायुमंडल तथा पारिस्थितिकी के पारिस्थितिकी तंत्र के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण है। यदि जल चक्र ना हो तो पृथ्वी में जीवन संभव नहीं हो पाएगा। जल चक्र को समझना इसलिए भी जरूरी है क्योंकि दिन प्रतिदिन हम बहुत अधिक पानी बहा देते हैं, जिस वजह से पीने के पानी की कमी हो रही है। जल चक्र की प्रक्रिया इसी का एक महत्वपूर्ण कार्य है। जब समुद्र तथा भूमिगत जल या नदी, तालाब आदि का पानी सूर्य के प्रकाश की गर्मी के कारण भाप बनकर उड़ जाता है तो वह वायुमंडल में जाकर जमा हो जाता है। फिर से वह जब आके पृथ्वी पर गिरता है, इसी प्रक्रिया को कहा जाता है क्या, जल चक्र। फिर जब यह भाप और वायुमंडल के दबाव की वजह से आपस में जुड़ने लगते हैं तो पानी की छोटी छोटी बूंदें बनना चालू हो जाती हैं। जब यह छोटी छोटी बूंदें वायुमंडल के दबाव के सहन नहीं कर पाती तो यह पुनः जमीन में गिरने लगती हैं। इस तरह से जल चक्र का निर्माण होता है। इसी जल को मनुष्य तथा पेड़ पौधे ग्रहण करते हैं। तो दोस्तों यही था जल चक्र। आगे चलते हैं। लेवलिंग क्या होता है? भूमि पर स्थित बिंदुओं की किसी निर्देश तल से उच्चता ज्ञात करने की कला को ही लेबलिंग कहते हैं, तलक्षण कहते हैं।
ये दोस्तों वांछित तल इसमें होता है, डाटूम जिसे कहते हैं। अंतर पर निर्देश तल अनुसार बिंदुओं को भूपृष्ठ पर स्थापित करना भी लेवलिंग कहलाता है। इसका उद्देश्य देखेंगे तो लेवलिंग द्वारा भूपृष्ठ पर स्थित विभिन्न बिंदुओं के सापेक्ष उच्चता ज्ञात की जाती है। अगला पॉइंट है तलेक्षण में सभी माप ऊर्ध्वाधर समतल में लिए जाते हैं। अगला पॉइंट है लेवलिंग धरती सर्वेक्षण का एक मुख्य भाग है। अगला पॉइंट है सड़कों, नहरों, रेल मार्गों, बांधों, सुरंगों, जलीय संरचनाओं, पाइप लाइनों, सीवरों, पुलों इत्यादि इंजीनियरिंग निर्माण कार्यों में तल मापन की आवश्यकता पड़ती है। दोस्तों ये सब लेवलिंग का उद्देश्य है। आगे चलते हैं, contour bund क्या होता है? तो contour bund ढलान में बहने वाली पानी को रोक कर रखता है। ढलान की दिशा में गड्ढे खोदकर एक ब्रेकर जैसा बनाया जाता है जिसमें बहकर आने वाली पानी रुक जाती है। गेबियन नाले पर एक कच्चा स्टॉप डैम की तरह है जिसमें पत्थरों को रखकर जालीदार से बांध दिया गया है। इसी प्रक्रिया को कहते हैं contour bund. आगे चलते हैं, इंटीग्रेटेड वाटरशेड मैनेजमेंट, एकीकृत वाटरशेड विकास कार्यक्रम। तो क्या होता है, यह कार्यक्रम देश के सभी राज्यों में लागू किया जा रहा है और इसे केंद्र और राज्य सरकारों द्वारा नब्बे से दस के अनुपात में वित्त पोषित किया जाता है। I W M P के परिणाम स्वरूप मृदा अपवाह की रोकथाम, प्राकृतिक वनस्पतियों का पुनर्जनन, वर्षा जल संचयन और भूजल तालिका का पुनर्भरण हो रहा है। दोस्तों उम्मीद करते हैं हमने आप लोगों को जितना बताया उसमें से कुछ तो आप लोगों को समझ में आया ही होगा। और यदि आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। धन्यवाद, जय हिंद।